श्रीशिवायनमस्तूभ्यम। हर हर महादेव। 26 जुलाई को सावन की शिवरात्रि पड़ रही है, जिस दिन गुरुजी एक पूजन करने वाले हैं। आप सभी को भी वह पूजन अवश्य करना चाहिए। आपको याद होगा पिछले साल भी सावन की शिवरात्रि में गुरुजी ने एक पूजन करवाया था, जिसमें कुछ सामग्री लगी थी। वही सामग्री हम आपके सामने इस वीडियो में बता रहे हैं। यह सामग्री केवल एक व्यक्ति के लिए है। यदि दो तीन व्यक्ति पूजन कर रहे हैं घर में तो सामग्री अपने अनुसार बढ़ा सकते हैं। पहले नंबर पर आपको गेहूं के दाने लेने हैं, कुल 21 दाने गेहूं के लेने हैं। दूसरे नंबर पर आपको कमलगट्टे लेने हैं, टोटल 5 कमलगट्टे आपको लेने हैं। तीसरे नंबर पर 108 चावल के दाने लेने हैं। याद रखिए चावल के दाने खंडित नहीं होने चाहिए। चौथे नंबर पर आपको काली मिर्च के दाने लेने हैं, टोटल 21 दाने होने चाहिए ये। पाँचवें नंबर पर आपको काले तिल लेने हैं, थोड़े से काले तिल, थोड़े से काले तिल लेने हैं आपको। छठे नंबर पर आपको एक धतूरा लेना है। सातवें नंबर पर आपको बेलपत्र लेना है, कुल 21 बेलपत्र आपको लेने हैं। आठवें नंबर पर आपको शमी के पत्तियां लेनी है, कुल 7 शमी की पत्तियां आपको लेनी है। नौवें नंबर पर आपको सफ़ेद पुष्प लेने हैं, थोड़े से, वो कोई से भी पुष्प हो सकते हैं पर सफ़ेद ही होने चाहिए। दसवें नंबर पर आपको गुलाब के फूल लेने हैं, कुल 21 गुलाब के फूल लेने हैं। और उसके बाद जो पूजन में सामग्री लगती है, पंचामृत, दूध, दही, घी, शहद और शक्कर, ये भी आपको ले लेनी है थोड़ी थोड़ी कुछ मात्रा में। इत्र की शीशी आप मार्केट से ला सकते हैं। उसके बाद आपको चंदन लेना है, चंदन लाल या पीला कोई सा भी हो सकता है। उसके बाद आपको 2 गोल सुपारी लेनी है। 2 गोल सुपारी के बाद एक घी का दीपक लेना है। गाय के घी का दीपक भी हो सकता है या भैंस के घी का दीपक भी हो सकता है। फिर आपको एक जनेऊ लेना है, जनेऊ पंसारी की दुकान पर मिल जाएगा। थोड़ी सी मात्रा में आपको मिठाई लेनी है, आप अपनी क्षमता अनुसार मिठाई खरीद सकते हैं। उसके बाद आपको एक मूली का धागा लेना है या मूली का गिट्टा लेना है, थोड़ी सी मात्रा में आपको कपूर लेनी है। उसके बाद आपको एक धूप बत्ती लेनी है, यह भी आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगी। उसके बाद आपको फल लेने हैं, फल आप अपनी इच्छा अनुसार कोई से भी ले सकते हैं। आपको 2 फल लेने हैं, वो कोई से भी हो सकते हैं, केला, सेब या कोई से भी आपको जो इच्छा हो वो आप ले सकते हैं। ये सामग्री हम आपको पिछले, पिछले सावन की शिवरात्रि की बता रहे हैं। अभी तक गुरुजी ने सावन की शिवरात्रि की सामग्री हमें नहीं बताई है। यदि इसके अलावा भी वो कुछ और इसके अंदर हम बताते हैं तो हम आपको आने वाले वीडियो के अंदर ज़रूर सूचित करेंगे। और यदि कोई और सामग्री की आवश्यकता होगी तो हम आपको ऐड करके बता देंगे। श्रीशिवायनमस्तूभ्यम। हर हर महादेव। इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए ताकि 26 जुलाई को पड़ने वाली सावन की शिवरात्रि पर लोग अधिक से अधिक सामग्री खरीद कर भोलेनाथ की पूजन कर सके। और साथ में आपको एक parthivshivling का भी निर्माण करना है, जो हम आपको आगे आने वाले वीडियो में बता देंगे कि किस वर्ण के व्यक्ति को कौन से पार्थिव के कौन सी मिट्टी के पार्थिव का शिवलिंग का निर्माण करना चाहिए। हर हर महादेव।